नमस्कार। सो, <clears throat> जैसा मैंने आपको प्रॉमिस किया था, अब मैं आपको डिटेल बताता हूँ। कर्नाटका बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन अच्छा ही बात यह है कि आप पहले वीडियो में समझ गए होंगे कि फ्री एग्जिट है। एक्चुअली जिस तरह से कर्नाटका के ब्रोशर में लिखा होता है ना, ये बस कंफ्यूज कर देते हैं। देखिए, किसी भी स्टेट में जहाँ पर पैसे जब्त नहीं होते, वहाँ पर बेसिकली जब आपको राउंड वन में सीट मिलती है, या तो आप लेते हो या नहीं लेते हो। लेते हो तो दो ऑप्शन होती है, या तो आप सीट फ्रीज कर देते हो या अपग्रेड के लिए जाते हो, या छोड़ देते हो और राउंड टू के लिए भी एलिजिबल रहते हो। ठीक, जहां पर भी फ्री एग्जिट है, यही कर्नाटका में है, पर शब्दों का फर्क है। वो choice one, choice three, two, choice three, specially choice four, कि भाई हमें, मैं अपने आप को काउंसलिंग से विड्रॉ करता हूँ, मतलब ये तो आप पूछो ना पूछो ऑटोमेटिक विड्रॉ हो जाएगा, बट ये लोग आपसे फॉर्मली पूछते हैं, तो फिर भी हम डिटेल में करते हैं। तो ये है कर्नाटका की, हमें पता ही है वेबसाइट ऑफिशियल, राइट। इसमें लिंक लाइव हो चुका है। अब देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है। सबसे पहले सीईटी नंबर, और ये सीईटी नंबर मैंने आपको बताया था जब आपने वेरिफिकेशन स्लिप डाउनलोड करी है, जो कि ये कल होम पेज पे आ रहा था, if you remember, कि डाउनलोड वेरिफिकेशन स्लिप, तो उसमें आपको ये सीईटी नंबर मिला है जो इस तरह पांच डिजिट का होता है। आप कैप्चर डालते हैं, आप सबमिट करते हैं, आपके पास एक नया आ जाता है। मैं अपने किसी क्लाइंट का खोलने से पहले इसलिए एक बार ज़रा पॉज कर रहा हूँ वीडियो, ताकि आप मैं उनकी डिटेल डाल सकूँ। ओके, सो हैंग ऑन। देखिए मैंने ये डिटेल डाली, मैंने सबमिट का बटन दबाता हूँ और अब मुझे ये ले जाएगा नए पेजेस पे। आपसे पूछा जाता है ये एप्लीकेशन नंबर, जो कि आपको ये नीट का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, ये जब आपने पहली बार कर्नाटका का फॉर्म भरा था तो आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिला था, ध्यान है। और दूसरा वही सीक्रेट की जो हमने बोला था कि आपको वेरिफिकेशन स्लिप में मिलेगी, और तीसरा जो आपका ओरिजिनल पासवर्ड है, राइट, जब आपने तब बनवाया बनाया था जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था। तो ये दोनों फिगर, एप्लीकेशन नंबर और पासपोर्ट, तब से है जब से आपने रजिस्टर किया था। तो मैं फिर से अपने क्लाइंट्स का डालता हूँ, जरा आप होल्ड रखिए। और देखिए जैसे ही हमने वो डाला था तो ये स्क्रीन आ गई, तो हमने वो तीन चीज़ें डाली। देखिए क्योंकि मैं पहले एक बार इस्तेमाल कर चुका, वरना इन्होंने इसी आपसे बीच में एक और स्क्रीन भी आई थी जिसमें मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी मांगा था अपडेट देने के लिए। और ये मेरे पास एक इंफॉर्मेशन, एक फिगर आ गई। इसमें ये एग्जाम्पल वगैरह देते हैं, वो सब छोड़िए, सीधा आप इस पे जाएंगे, candidate option, option entry, left में सारी ऑप्शन आएंगी। आपने इसमें आपको ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं करते एमसीसी के, इतना बड़ा यूनिक सिस्टम है। Let's say कि आप इस, आपने सेंट जॉन्स को नंबर वन करना है, तो आप हर एक कॉलेज को लिस्ट प्रायोरिटी देंगे।
तो लेट्स से वैदेही को फिलहाल हम नंबर वन कर देते हैं और नंबर टू कर देते हैं एम वी जे को, राइट। तो ये हो गया वन, ये हो गया टू। अब आपको याद भी नहीं रखना है, आप इसको सेव एंड सबमिट करेंगे, यहाँ पर आपको आने लग जाएगा वन टू, तो आपका वन टू हो गया और ये दोनों ऑप्शन यहाँ से गायब हो गई। यहाँ पर डिटेल भी आ रही है, पर यहाँ पर सिर्फ कोड आ रहा है। अब आप अगला ऑप्शन देंगे, वो देंगे थ्री, राइट। तो आपने थ्री दिया, लेट्स से किसी एम एस राम्या को, फिर से आप सेव एंड सबमिट करोगे तो यहाँ पर तीन आ जाता है, राइट। और आपने इसको डिलीट करनी है तो देखिए कितना वो मतलब वापस वापस करना है, अभी तो मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ ना। आपने सबको जीरो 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 करना पड़ेगा आपको। आपने जीरो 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 करा, अपडेट करा, ये वापस चली गई। इस तरह करके जब आप पूरी की पूरी तीस भर देंगे तो लास्ट में आपने जैसे जैसे इसको आप अपडेट करते जाएंगे, सेव एंड सबमिट करते जाएंगे, वैसे वैसे आपका सबमिट हो जाएगा। इसमें कोई चॉइस लॉकिंग नहीं होती है और आपके ऑप्शंस सबमिट हो जाएंगी, राइट। तो ये एक तरीका है सबमिट करने का। इन्होंने आपको एग्जाम्पल वगैरह भी दे रखे हैं कि इस तरह से जब आप चॉइस डालेंगे, मैंने आपको लाइव दिखा दिया, आप ऐसे करते हैं, इस तरह से आपकी ऑप्शंस आती रहती हैं, नीचे व्यूइंग की ऑप्शन आती है और बहुत से सिंपल है, घबराने की बात नहीं है और आराम से आपका काम हो जाता है, राइट। तो ये तो हो गया ऑप्शंस भरना। अब हमने कल ही सुबह बात की थी, मैंने आपको बताया था कि ध्यान आपने ये रखना है कि इसमें फ्री एग्जिट है। ये देखिए सीट चार्ट भी आ गया है, जस्ट आपकी जानकारी के लिए कि जितने भी जो हमने बात की थी ना कि जो कर्नाटका में प्राइवेट कॉलेजेस हैं आ, कम फीस वाले, देखिए ये है प्राइवेट कॉलेज की फीस, तो छः सौ बहत्तर सीटें अवेलेबल है आउटसाइड कर्नाटका के बच्चों के लिए, जिसको ओपन कहा जाता है। बाकी जो सीटें हैं ये किसी न किसी कोटे के अंडर आती हैं। टोटल दो हज़ार दो सौ पंद्रह कर्नाटका में प्राइवेट सीटें हैं। फिर नीचे बीडीएस की है, हम बीडीएस पे ध्यान देते ही नहीं है। हमने बात की थी कर्नाटका में एक एनआरआई कोटा भी है, तो उसमें हर कॉलेज में जो एनआरआई की सीटें हैं वो भी आई हुई हैं और काफ़ी ज़्यादा छः सौ तिरसठ एनआरआई सीट्स हैं। कर्नाटका में आपको पता है एक और जिसको हम वो अदर्स बोलते हैं, तो अदर्स का कोटा भी है और अदर्स के अंदर भी काफ़ी भारी भरकम ये लोग फीस लेते हैं। मैं फिर से आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ और उसका भी सीट चार्ट अलग से आया हुआ था। ये लोग, ये तब है जी जब आपको समझ लो आपका मन कर रहा है राम्या में ही पढ़ने का, आप एनआरआई भी नहीं है और आपका राम्या में ही पढ़ने का मन कर रहा है, तो आप एक भयंकर फीस दे सकते हैं। आपको काफ़ी राम्या भी मिल जाएगा, आपको केम्पेगौड़ा भी मिल जाएगा, आपको उस लेवल के कॉलेज मिल जाएंगे, बशर्ते आप उतने पैसे खर्च करने को तैयार हैं। तो अगर आप सीट चार्ट देखेंगे तो आपको बिल्कुल टॉप क्लास कॉलेज में भी मिलता है। ये बेंगलोर के उसके प्रॉब्लम्स आपको टॉप क्लास कॉलेज में मिलता है।
हर बार ये पहले कर्नाटका में आता है, इसको इंग्लिश में चेंज करो और फिर से ऐसा करेंगे, फिर से करेंगे तो आपको फाइनली दिखेगा। ये देखिए, और इसमें आपको जो ये अदर्स कोटा है, हमने जो बात की थी, ये भी बड़ा भयंकर कोटा है। मतलब ये प्राइवेट, इसे आप सुपर मैनेजमेंट कह लीजिए <laughs> क्योंकि इसमें आप फीस स्ट्रक्चर जब आप देखते हैं तो पैंतीस पैंतीस लाख रुपए साल की फीस है और लोग देते हैं और उसी के हिसाब से ये निकलता है। अब एनआरआई की भी फीस देखेंगे तो काफ़ी हाई है, अंदर लिखा हुआ था और जो ओरिजिनल का ब्रोशर था। अभी इसमें ये आ गया आपका अदर्स का भी शायद यही था, उसी को शायद एनआरआई में गिन रहे हैं। तो देखिए अदर्स कोटा, तो अदर्स एनआरआई एक में मानते हैं और जब वो फीस कन्वर्ट करते हैं तो पैंतीस चालीस लाख रुपए की आती है। इतने बच्चे एनआरआई आते नहीं हैं। तो जैसा मैंने कहा कि हर एक टॉप कॉलेज में भी ये सीटें हैं जो आपको मिल सकती हैं। अगर आप सवा डेढ़ करोड़ रुपये खर्च करना चाहते हैं, आपके मार्क्स कम है पर आपको राम्या में ही पढ़ना है, तो आप डेढ़ करोड़ रुपये खर्च करके पढ़ सकते हैं। शेड्यूल में देखिए बड़ा सिंपल है, ये पब्लिकेशन मॉक अलॉटमेंट से मत घबराइएगा, सारे काम हो रहे हैं, चॉइसेस हम डाल देंगे। मैंने आपको बताया कि आप इसमें ना चॉइस फिलिंग चेंज नहीं कर सकते। जो आपने एक से तीस, तीस टोटल कॉलेज है जिसमें छब्बीस सस्ते हैं और बाकी चार तो वही अट्ठारह लाख फीस वाले, तो छब्बीस कॉलेज की मैं बात करूँ, जब अपने क्लाइंट्स को सर्च करें तो एक से छब्बीस, एक बार जो आपने रैंक दे दिया वो रैंक नहीं चेंज हो पाएगा लास्ट तक। और इसमें फ्री एग्जिट का ये रूल है कि आपको लेट से रैंक राउंड वन में मिलता है कॉलेज नंबर चौदह आपकी चॉइस का, आपने ना उसको लिया ना उसको फ्लोट करा कि लेके अपग्रेड करा, तो आपने ऑप्शन थ्री सिलेक्ट की, जिसमें कि मतलब ये है कि आप कुछ नहीं कर रहे हो, फ्री एग्जिट ले रहे हो। तो राउंड टू में ना आपको बाकी सब ऑप्शंस के लिए कंसीडर किया जाएगा, सिर्फ उस ऑप्शन नंबर चौदह को जो आपको राउंड वन में मिल गई थी, वो आपके कंप्यूटर ही सिस्टम ही ऑटोमेटिकली आपकी चॉइस लिस्ट है उस चॉइस को डिलीट कर देगा। ये हो गया फ्री एग्जिट का फंडा। अब आ जाइए पोस्ट वेरिफिकेशन। देखिए अच्छी बात उन्होंने करी है, जैसा कि बात की कि चॉइस थ्री में तो आपने फ्री एग्जिट ले लिया है, चॉइस फोर भी ये देते हैं आपको जिसमें आप ऑफिशियली विड्रॉ कर रहे हो काउंसलिंग से, तो पता नहीं ये चॉइस कौन ही तो इसको इस्तेमाल करता होगा। अब वन और टू में फर्क क्या था, देखिए दो स्टेप है ना। पहले जैसे आपको सीट मिली, आपने ऑनलाइन फी पे करी आरटीजीएस से, और उस डॉक्यूमेंट्स को पहले आप लेके जाते थे कहाँ पर, केईए में, जो कि ऑफिशियल है बेंगलोर में। तो चार स्टेप प्रोसेस थी, आपने फीस दी, फीस दे के फिर आप जाओगे पहले केईए में, ठीक है, deposit the original documents there. जब आप वो डिपॉजिट कर दोगे उसके बाद आप एक एडमिशन ऑर्डर डाउनलोड करोगे, उसको लोगे फिर कॉलेज जाओगे। तो लेट्स से कि आपका कॉलेज हसन में है या गुलबर्गा में है, तो पहले आप बेंगलोर जाओगे, केईए में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दोगे, वो आपको एडमिशन ऑर्डर देते थे, फिर आप उसको लेके कॉलेज जाते थे।
और कॉलेज में बल्कि आप फोटो कॉपी जमा कराते थे और फिर कॉलेज वाले भी एक तरह से लॉगिन में करते थे, करते थे कि भाई आपने वहां पर जाके सीट को फ्रीज कर दिया है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। फिर वापस आके आप अपने लॉगिन में भी ये करोगे कि भाई मैंने सीट फ्रीज कर दी है, I will log in to my option entry log in ID and I will report to K that I have join the college. तो पूरी प्रोसेस समझे आप। चॉइस वन में क्या होता था, जो आपने अगर आपने सीट फ्रीज करनी है, चॉइस वन से मत घबराइए, तो आपने फीस दी, आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दिया, फिर आपने एडमिशन ऑर्डर लेके कॉलेज रिपोर्ट करा और वहां पर आपने बेसिकली फोटो कॉपी दे दी अपने डॉक्यूमेंट्स की, और फिर वो कॉलेज अथॉरिटी भी कहती थी कि हाँ भी बच्चा हमारे पास आ गया, और ऑफकोर्स फिर आप काउंसलिंग से बाहर हो गए। चॉइस टू में ना आप आधा काम करते थे, तो आप के ई एज पर देम जो ब्रोशर आया था कि आप के ई ए तक तो जाओगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दोगे, लेकिन कॉलेज में रिपोर्ट नहीं कर रहे, आपने उनको पहले ही कह दिया कि मैं अपग्रेड के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि आपने चॉइस टू सिलेक्ट की थी, राइट। लेकिन जो मुझे इनका अब काउंसलिंग शेड्यूल नजर आ रहा है, उसमें अच्छी बात यह है कि इन्होंने ना चॉइस टू वालों को बेंगलोर नहीं बुलाया है। सो देखिए आप, payment of fee and downloading of admission order, payment of fee by choice one and two, downloading of admission order only by choice one after payment and deposition of original documents, which means कि आपको बेंगलोर नहीं जाना अगर आप चॉइस टू सिलेक्ट कर रहे हैं। I think because of Covid उन्होंने ये छूट दे दी होगी कि जो लोग अपग्रेड करने जा रहे हैं वो बेंगलोर आने का कष्ट ना करें। ये जो हिस्टोरिक इनकी प्रोसेस थी वो ऐसी हुआ करती थी, लेकिन इस बार वो हमें तंग नहीं कर रहे हैं। चॉइस टू वालों को जो अपग्रेड के लिए जाना चाहते हैं, जो मोस्टली लोग जाते ही हैं, हम सभी जानते हैं, तो फिर आप फीस पे जरूर कर देंगे सीट को होल्ड करने के लिए, पर आपको रिपोर्ट बेंगलोर जाके रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सो ये एक एडिशनल एडवांटेज है जो कि इस साल मिल गया है। तो ये है पूरी प्रोसेस, कोई टेंशन नहीं है, कोई ऐसी दिक्कत हो, परेशानी हो, you can always take our premium counselling services. आप हमारे हेल्पलाइन पे फ़ोन कर सकते हैं और मुझसे बात करने के लिए एक नॉमिनल अमाउंट देना होता है आपको पहले फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का, जिसमें हम पंद्रह मिनट बात करते हैं। मैं आपके काम के स्कोप को समझता हूँ और उसके हिसाब से ही आपको काउंसलिंग चार्जेस बताए जाते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।